आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप भी यूज़ करते हैं whatsapp और यहाँ पर अगर आपको कोई मैसेज सेंड करता है तो वो यहाँ पर आपके इस तरह से शो हो जाते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा मैसेज आया है और यहाँ पर बिना whatsapp ओपन करे ही यहाँ पर शो हो रहा है। तो ये प्रॉब्लम कैसे सॉल्व कर सकते हैं और इन्हें बंद कैसे कर सकते हैं जिससे कि यहाँ पर मैसेज पता ना चले कि हमें क्या मैसेज भेजा है, तो आइए जानते हैं। तो यहाँ पर इसके लिए आपको अपने फ़ोन में whatsapp ओपन कर लेना है। whatsapp ओपन करने के बाद आपको राइट साइड यहाँ पर तीन डॉट मिलेंगे, तो आपको तीन डॉट पर टच करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा सेटिंग्स, तो सेटिंग्स पर टच करिए और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा अकाउंट का, तो अकाउंट वाले ऑप्शन पर जाइए। उसके बाद यहाँ पर आपको मिलेगा एक ऑप्शन प्राइवेसी, तो प्राइवेसी पर टच करना है आपको। उसके बाद आपको नीचे जाना है सबसे और एक लास्ट ऑप्शन मिलेगा आपको फिंगरप्रिंट लॉक, तो आपको इस पर टच करना है। उसके बाद यहाँ पर अनलॉक विद फिंगरप्रिंट, आपको इसे इनेबल करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी फिंगरप्रिंट लगानी है। इस तरह से आप लगाएंगे तो आपके सामने इस तरह का एक ऑप्शन आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको इमीडिएटली सेलेक्ट कर लेना है ऊपर की तरफ और यहाँ पर शो कंटेंट इन नोटिफिकेशन, ये ऑप्शन आपका ऑन हो जाएगा ऑटोमेटिकली। आपको इसे बंद कर देना है। इसे बंद करने के बाद यहाँ पर अब आप देख सकते हैं हम कोई मैसेज करते हैं तो यहाँ पर अब आप देख सकते हैं हमारा मैसेज यहाँ पर शो नहीं हो रहा है, यानी कि हमारा मैसेज कंटेंट अब यहाँ पर शो नहीं हो रहा है। तो अगर आपके ये फ़ोन में फिंगरप्रिंट का ऑप्शन नहीं है तो यहाँ पर आप प्ले स्टोर को ओपन कर लीजिए और यहाँ पर आपको सर्च करना है A double P L O C K. तो यहाँ पर आपको ऐप लॉक को ओपन कर लेना है। तो यहाँ पर आप इसे यहाँ से डाउनलोड कर लीजिए और डाउनलोड करने के बाद यहाँ पर आपको अपने whatsapp पर लॉक लगा देना है। उसके बाद यहाँ पर आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी और मैसेज कंटेंट शो नहीं होगा। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें।